ये है दिली दर्पन राश्ट का दिली दर्पन टीवी देख रहा है, मैं हूँ आपके साथ पुनित गुपता, दिली राजधानी के बड़े नीजी स्कूल के भार हम है, दिली सीटी स्कूल, और मेरे साथ यहां में भार हैं, यहां के शात्र स्टूरेंट्स सभी यहां में भार हैं, सुबह आयते पढ़ए करने के लिए लेकिन बच्चों को भार कर दिया गया है। इस बंस सभी बच्चों से बातच में से बा tapच्प पाएंगे। उभा सकते बच्प पढ़के सवांओ यहां पर कि आइसा कैसा हो जाता है कि जो बच्चे सुबह पढ़ने के लिए आते हैं वजनको स्कूल के बाहर एक निजी स्कूल मबड़ा स्कूल है बिली सिटी स्कूल उसके बार स्भष्ब कर दिया गया है हम स्कूल आये थे पिर पर हम को थोड़े थे पहले 15-20 लोड खड़ा रखा फिर बाद में कहते जिनों ने फीस नी दी वह उनको वहां खड़ा कर रहा थे जिन निदी फिर बाद में बहार निकाल दिया हम ने मंद्री तो दे रह थिए सारी वह दो बस हमने वह सब्सक्राइब कर दो तो कैसे वी दो हमें नहीं पता हमें दो आप कैसे विण करके दो लेकिन हमें पैसे चाहिए आपने फीस कुछ भी सम्मिट करी है और इनके पास है भी लेकिन फिर भी नहीं ले रहे और यह इतना तक कह रहे हैं कि जो फीस हम आपको देंगे वह हम एन्वल चार्जिस में काटेंगे फिर फीस क्यों देफें हम क्या पॉइंट बन रहा है आप फीस दे तो बाकी बच्चों को इठालिया है मुझे अकेले को भेज दिया है पेरेंट्स को अपस भी होई क्या जब से श्कूल चेंज हूआ है नामवाम सब कुछ चेंज हूआ तब से हो रहा है अचा तो प्रसासनपूरा बदल गया है कर पूरी मेंजमेंट चेंज पर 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 बातचीत करेंगे आपके बच्चा को से लास पर कि इस है कि उन्होंने बोला है कि आपकी जो जमानी यह बच्चों को बाहर कर दिया जब कि मारे फूरी फीज एडवांस है निसमबर तक की कोई बैस नहीं है और पेमेंट भी ले लिए उसका अनुने दिया भी तक स्कूल की प्रिंसिपल से बात हुई है वो कह रही है हमारे से रिटन में इन्होंने लिया था कि अन्वल चार्जिस हम थोड़े-थोड़े करके जमा कराएंगे उसके बाफ जूद इन्होंने एक पेपर देने दिया उसके बाद आज फिर बाहर निकाल दिया यह इनका रोज पिछले साल का भी आपका द्यूए वह भी आप मांग रहे हैं कि पिछले साल का भी आपको देना पड़े पर जो दिया गया है बच्चों को उसके बाहर में जाकर इनको दिने दिया आप सेकंड पेपर में इनको स्कूल के गेट से बाहर निकाल लिए परसों मैं अपनी xy आप मुझे प म critic कर लेए अब मुझे कर रहे हैं विफने बच्चे को अंदर दो तो मैं से कैसे बैज दू केले किसी बच्चे ने कोई मिस हैंपनिंग कर ली तो उसका कौन रिस्पॉंसीबल होगा हम फ्चे को चले गए हमने लेटर दे लेती तो उसके लेते हो तो इसका कौन जमेवार है क्या स्कूल पर सेशन कीमेवार होगा सर में पिछली बार वे आई ती यही डियट ती आपका बना देते हैं जिस तरीके से भी आप देना चाहें अगरी करेंगा ऐपके बैठेगा फिर तोड़ी यानि कि मैं हट की मेरा सलूशन हो गया लेकिन फिर मैं आज गुरूप मेरा बच्छा फिर भार है यह मेरी फीस तोड़ा और कोई भी बात करने के लिए तयार चार्जिस में डाल दिए जब कि यह बात हुई थी कि मैं फीस जमा करूंगी और एन्वल चार्जिस के ल को भी फोन किया है उन्होंने भी मना कर दिया उन्होंने इस तो कर नंबर दिया कि वहां बात करी वो कहरे हमारे अंडर में यह मतलब है किसके अगर मैं यह मनी में कुछ और कर लेने उसमें क्या यह बताया गया है कि आप स्कूल को यह अधिकार है कि वह कैसे भी पैसे ले सकता है कोई भी तरीका से ले सकता है बच्चों को भार करेंगे कि लास के अंदर उसको के बच्चे को सब के सामने खड़ा होगे पनिश किया जाए कि तुम्हारे पैसे नहीं तो यह उनको अधिगार दिया गया कि स्कूल को कि अपने मन माने तदी के साथ पैसे वसूल कर ले एजूकेशन ऐसे पूरी होगी यह बिजनस है आप हरास करते हैं सर अगर इस हरास्मेंट में बच्चों में से किसी ने भी सैंसेटिव हुआ और उसने कुछ एक्शन ले लिया क निकाल दिया अगर बच्चे ने बाहर कुछ कर लिया इन केस कुछ हो गया कौन डिया क्या स्कूल रिस्पवलीटि लेगा क्या स्कूल स्टान सब्सक्राइब को सोग्र किसल से स में पेंटे हुआ थों सकूल को कोई भी रूल नहीं कर लिया तो इन्होंने बोले ठीक है बच्चे इसी वज़ा से आए लेकिन बच्चों को धक्के देके भार निकालके लॉक लगा दिया गया अभी प्रिंसिपल से बात हो रही है तो प्रिंसिपल पहले तो बाहर आई नहीं रही थी भार आई नहीं रही थी हमने सब बोला है ये स्कूल मैनेजमेंट में देखना है हम आज तक की फीज दे रहे हैं तो हमारे बच्चे इंडरॉल है हमारे बच्चे स्कूल के मेंबर है इसके स्टूडेंट है तो बच्चों को पूरा हक है एक्जाम देने का और प्रिंसिपल ये कह के बाहर निकाल रही है कि मैंने और ये ढूंझी अभी नहीं हो रहा है। जब नहीं हो रहा है ये बत्चों को किया जाता है ौह हरश चाप किसी भी पेरेंट्स के सकता बच्छों का बच्चों को कि वुटफे पेस स्कूल से भाहर निकाल या नहीं दे सकता त कि क्योंकि एडमीट कार्ट करना चाहिए आपके लुटूस के साथ करना चाहिए अट लीज़ थे कि बच्चा मतलब एटलीस पेरेंट से इजीली पे तो गर पाएं एक दम से इतना है माँन तो पेरेंट कोई भी पेरेंट नहीं पे कर पाएंगा न सब्सक्राइब हमलोग 9 बजे स्कूल आये लिए उसके बाद आदा घंटा तो हमें ख़रा रखा है फिर उसके बाद भार निकाल तो बाहर हमें बाहर हमें फीस के वजह से अडंड कार नहीं दिया गया और जिए अडंड कार नहीं दिया तो पेर न्यू देने दिरे और ये लोग सिर्फ इस सा पिछले साल के मांग रहे हैं इस साल का तो भी कुछ बोली नी रहे हैं तो वो बोलते हैं कि हमने आपकी पीडिये के समाट क्लास तो आपके से कैसे बोल सके कि स्माट मों आपकी समाट क्लास हमने यूज नहीं कर रही फूरना के टाइम पर बच्चों को इस टांपे कुछ हो गया ना तो स्कूल रिस्पांसिबल और बस मुझे इस चीज का जवाब देदे स्कूल वह कहते हैं कि स्टूरेंट के लिए अखबार में लेक निकालती है कि बच्चों को स्ट्रेस नहीं लेना चाहिए लेकिन स्कूल की इन हरकतों की वज़े से आज कितने इस बच्चे तनाव में दिखे सुबह से बच्चों के एक्साम होते हैं, सुबह स्कूल रहे हैं सुबह से बच्चों के एक्जाम होते हैं. तुम अपने की तरीका हो तो पता निए शोटे बच्चे जो यहां कितना क्राइम और ईवन बच्चे जो वो सर बिल्कुल भी मजिन जहते कि ना इनके अंदर बिल्कुल भी वह धारे नहीं है अगर यह बच्चे कल को बहार निकल P अपने आपको कुछ करा लें तो कौन जीमे उपके सामने बच्चा इतने बुरे तरीके सरो रहे हैं यह फीस नहीं दोगे तो हम आपको एक्जामनी देने जाएंगे और अभी इन्होंने फॉल स्टेट्मेंट बनाया मेरे पास एक बच्चा है जो एडमिट कार्ट के बिना पेपर दे के आया है उसका यह कहना है कि मैंने स्कूल फीस जमा कराई तो वो मेरी एन्वल चार्जिस के अंदर उसको करके मेरे को पेपर देने दिया गया है अब दिल्ली स स्कूल से बाहर कर दिया गया विटा आपको एक्जाम क्यों दिया गया है क्योंकि मैंने अब्च्च करेदी बट मेरे पेरेंट्स ऑक्टूबर नमबब दिसंबर की देने आए इन्होंने उसमें नहीं काटा इन्होंने काटा एनुल में तो बस आनुल फीस के जाने की और हाफ आनुल चार्जेश जाते हैं उसकी वज़से नहीं फीस नहीं पेपर नहीं देने दिया है और आनुल चार्ज जो है वो पेरेंट्स ने जमा नी किरा जिसकी वज़से ग्यार्वी के सारे बच्चों को स्कूल से बहार निकाल दिया गया तो इल्ली में ऐसा हाला कि पहली बार नहीं है राद्धनी के कई नीजी स्कूलों की ऐसे शिकायते आती रहती है जिसके लिए डिली सरकार भी काफी सबंचित करें कि इनको इस नमबर पर इस नमबर प्राइब आए रखर जाएब देग्ट